नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
पनीर की सब्ज़ी तो आपने खूब सारी खाई होगी। मैंने सोचा कुछ आज अलग बनाते हैं। ये मैंने बनाई है chole paneer ki sabji और ये इतनी मज़ेदार लगी ना घर पे, मुझे तो ऑर्डर आ गया कि अब तो chole paneer ही बनेंगे, पनीर की सब्ज़ी थोड़े टाइम के लिए भूल जा। तो मैंने कहा ठीक है, और आपके साथ भी शेयर करनी थी मुझे। तो यहाँ पर दो प्याज को मैंने छील कर बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है, मिक्सर जार में डाल दिया है। इसी तरह से दो टमाटर को और ना यहाँ पर तीन से चार हरी मिर्ची को काट कर डाल देना है। पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस इसे ढककर पीस लेना है। यहाँ पर पीसने के बाद ये पेस्ट रेडी हो गई है प्याज टमाटर हरी मिर्ची की। गैस को ऑन कर लेना है। कढ़ाई में मैंने पहले से एक बड़ा चम्मच तेल डाल के रखा है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए ना तो पनीर डाल देंगे। अब पनीर आप चाहे जितना भी डालें, मैंने एक मीडियम साइज़ के टुकड़े को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया और डाल दिया है। पनीर को आपको ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस हल्का सा फ्राई कर लीजिए ताकि जब आप इसे ग्रेवी में पकाएं तो ये टूटे ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पनीर को हल्का सा फ्राई कर लिया है। इसी तरह से ना यहाँ पर मैंने ले लिए थे एक शिमला मिर्च ले लिया था मीडियम साइज़ का, अगर छोटे तो आप दो से तीन लीजिएगा। इसे भी मैंने मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लिया। इसे भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा नहीं करना है, क्रंची ही रखना है, इसलिए बस थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर लीजिए और इसे पनीर के साइड में निकाल लेना है। बचे हुए तेल में जो हमने पेस्ट बना के रखी थी, पीस के रखी थी यानी कि, वही डाल दीजिए और एक से दो मिनट तक इसे भूनें ताकि टमाटर और प्याज का कच्चापन दूर हो जाए। उसके बाद एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट भी डाल दें ताकि ये भी साथ साथ में भून जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट लगभग हो गए हैं और ये अच्छे से इसका कच्चापन दूर हो गया। तो स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। एक मिनट तक मसालों को अच्छे से पकाने के बाद यहाँ पर मैंने इसके अंदर डाल दिए एक कप जितने पके हुए छोले। तो यहाँ पर पके हुए छोले डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसके अंदर मैं अब डाल रही हूँ ये हल्के फ्राई किए हुए पनीर और शिमला मिर्च। तो यहाँ पर इन दोनों को ही डाल देना है आपको। और सच बता रही हूँ, ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी लगती है ना, आपको एक बार तो ट्राई करनी ही चाहिए। तो यहाँ पर दोनों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक मिनट तक इसी तरह से खुला ही पका लेना है। उसके बाद इसे और क्रीमी बनाने के लिए मैंने अमूल फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो घर की मलाई भी डाल सकते हैं या फिर नहीं डालें, कोई बात नहीं, बस इससे ना कि थोड़ा एक क्रीमीपन आता है जो बहुत ही अच्छा लगता है। अमूल फ्रेश क्रीम डालने के बाद आपको इसे और दो मिनट तक पकाना है इसी तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मिनट पकाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पर पानी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस एक कप जितना पानी डालें।
और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। तो यहाँ पर इस तरह से मिक्स करने के बाद अब इसे आपको खुला ही पकाना है तकरीबन चार से पाँच मिनट तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीच बीच में मैं इसे मिक्स भी करती जा रही हूँ। अब थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे और इसे मिक्स करते हुए टोटल आपको इसे चार से पाँच मिनट तक पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग अभी तीन मिनट हो गए हैं। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बटर और बटर से इतना बढ़िया टेस्ट आता है ना, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा आप भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये chole paneer ki sabji बनकर तैयार है। अब आप चाहे इसे नान या फिर रोटी या फिर ब्रेड के साथ खाएं या फिर ऐसे ही खाएं, बहुत ही टेस्टी और राइस के साथ भी काफ़ी बढ़िया लगती है, तो ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.